एक बड़ी खबर आ रही है, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के जो मुख्य सचिव हैं उनकी तरफ से बयान आया है। इस हादसे के बारे में जानकारी देते हुए उन्होंने कहा है कि अस्सी हजार लोगों की इजाजत ली गई थी, लेकिन भीड़ ज्यादा आई। यूपी के मुख्य सचिव के अनुसार बाबा के पैर छूने की कोशिश में लोग गिरे, गिरते चले गए और भगदड़ मच गई। और तब दस्तक देता सवाल आया कि फिर प्रशासन को क्या पता नहीं था इतनी ज्यादा भीड़ कैसे आ गई। मुख्य सचिव का जवाब है कि जो भी गुनहगार हैं उन्हें बख्शा नहीं जाएगा। चौबीस घंटे में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसकी जांच की रिपोर्ट मांगी है। हम आपको Hathras लिए चलते हैं सबसे पहले, जहां से हिमांशु शर्मा हमारे साथ जुड़ रहे हैं। हिमांशु, उस जगह पर आप हैं, आप घटनास्थल पर। अच्छा चलिए हम हिमांशु के पास जाते हैं, उससे पहले आपको चीफ सेक्रेटरी का बयान सुना देते हैं।
मुख्य सेवादार थे, उन्होंने एक एप्लीकेशन दिया था इस तरह के कार्यक्रम के लिए और उसमें लगभग अस्सी हज़ार के आसपास भीड़ की उन्होंने उम्मीद बताई थी, लेकिन जो सूचना मिली है वो काफ़ी ज़्यादा उसकी संख्या वहाँ पे लोगों की थी, अस्सी हज़ार से ज़्यादा थी। पुलिस काफ़ी बड़ी संख्या में डिप्लॉयड थी। उसके बाद भी जो बताया जा रहा है कि कार्यक्रम खत्म होने के बाद लोगों की कुछ प्रथा है कि उनके पैर छूने या वहाँ से मिट्टी लेने की बात है, उसमें भगदड़ मची और आस में पास में कोई नाला है जिसमें एक के ऊपर एक लोग गिरते चले गए। हम लोग अभी वहीं पे डी जी साहब के साथ साइट पे जा रहे हैं, वो देखते हैं कि वाकई क्या हुआ है। लेकिन ये मैं आपको आश्वस्त करना चाहूँगा कि बहुत सख्त कार्रवाई होगी जो लोग इसमें दोषी हैं, और इसके साथ ही इसकी व्यवस्था भी की जाएगी कि इस तरह की घटना की कभी पुनरावृत्ति न हो।